काशी सदैव ही रचनाकारों के लिए एक आकर्षण और प्रेरणा स्रोत रही है। यहाँ का Ghat, यहाँ की आध्यात्मिकता, विभिन्न कलाओं का अंतर्गुम्फन और यहाँ की सांस्कृतिक अड्डेबाजी बहुत सारे रचनाकारों को प्रकारांतर से बहुत कुछ देती रही। मंच कलाएं, साहित्य इत्यादि तो अपने अपने ढंग से यहाँ फलता फूलता रहा ही। दृश्य कलाओं ने भी नामचीन विभूतियाँ दी हैं जो देश विदेश में अपने अपने क्षेत्र का नेतृत्व कर रहे हैं। भारत कला भवन और राय कृष्णदास तो दृश्य कलाओं की बात करते समय बिना चर्चा के छोड़े नहीं जा सकते, लेकिन इसके साथ आज का दृश्य कला संकाय, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में बिरला संस्कृत महाविद्यालय में हुई थी और उन्नीस सौ सत्तावन में वर्तमान इमारत के पीछे एक अलग स्वरूप में यह विकसित होना शुरू हुआ था। उन्नीस सौ तिरसठ में बैचलर ऑफ फाइन आर्ट की डिग्री पाठ्यक्रम की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ सड़सठ में music and fine art faculty के रूप में इसे अस्तित्व मिला। उन्नीस सौ तिहत्तर में मास्टर ऑफ फाइन आर्ट चित्रकला, मूर्तिकला और व्यावहारिक कला विषयों में पढ़ाई शुरू हुई और उन्नीस सौ अठहत्तर में यह फैकल्टी ऑफ Visual Arts के रूप में, यानी दृश्य कला संकाय के रूप में एक अस्तित्व के साथ काम करता हुआ आज देश दुनिया का एक आकर्षण बन चुका है। यहाँ से अनेक कलाकार, कला समीक्षक, कला आचार्य और इस फील्ड के अनेक आनुषंगिक क्षेत्रों में अपने अपने ढंग से अपना अपना नाम कर रहे लोगों के लिए मधुर मनोहर अतीव सुंदर यह सर्वविद्या की राजधानी आज गौरव का विषय है। दृश्य कला संकाय से अनेक विभूतियां जिन्होंने अपनी अपनी शैली, अपने अपने विधाओं और कलाओं के जरिए जो काशी को एक मान दिया है, उनके शिक्षक कैसे रहे होंगे, उनको किस पद्धति से प्रशिक्षण दिया गया होगा, यह जानने के लिए मुझे थोड़ा पीछे देखना पड़ेगा। पीछे देखने के लिए जो कुछ लोग हमारे बीच में उपस्थित हैं उनमें Professor रविंद्रनाथ मिश्र जी आज हमारे साथ हैं, जिनके अनुभवों और स्मृतियों को आप सबसे साझा करते हुए आप सबके साथ हम उस परिवेश में विचरण करेंगे जहां से शुरू होकर कला का यह पौधा आज वट वृक्ष हो चुका है। तो आइए बातचीत करते हैं मेरे गुरु Professor रविंद्रनाथ मिश्र से। गुरु जी, आपका व्यक्तित्व जो हम लोगों ने देखा है कि आप जितना हम लोगों को कला के क्रियात्मक पक्ष पर फोकस करते थे, प्रकारांतर से उसको सिखाते थे, शिक्षित दीक्षित और संस्कारित करते थे, उतना ही बौद्धिक रूप से भी खुराक देते रहते थे कि व्यक्ति बौद्धिक रूप से समृद्ध रहे और विचारवान रहे तो उसकी कला और प्रबल होगी, सशक्त होगी और जन कल्याणकारी होगी। प्रशासन में भी आप आए तो उसमें भी आपने एक अलग पहचान बनाई का। मैं यह जानना चाह रहा हूँ कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय के ललित कला विभाग में आपकी शिक्षा दीक्षा कैसे हुई, कौन शिक्षक थे, क्या परिवेश था, किस तरह का शिक्षण चलता था औपचारिक और अनौपचारिक रूप से, कैसे आप लोग यहाँ तक पहुँचे और हम लोगों को गढ़ने में इस तरह का उदाहरण दिया आपने।
यह आपका प्रश्न बहुत ही बढ़िया है और निश्चित तौर से इस पर सभी को गौर करना चाहिए, क्योंकि जो छात्र आता है पढ़ने के लिए तो उसके अंदर बहुत सारी अभिलाषाएं हैं, भविष्य में आगे बढ़ने, भविष्य के चरमोत्कर्ष तक पहुंचने की इच्छा है और मन में पूरा ललक रहता है कि जो भी जानकारी मिल जाए जब आगे बढ़ जाएं। और साथ में अगर उदाहरण के तौर पर शिक्षक होता है तो शिक्षक का व्यक्तित्व ऊंचा है और वो शिक्षक अगर रोल मॉडल जैसा महसूस होने लगता है छात्रों को तो उसके चारों तरफ लड़के और भी आकृष्ट होते हैं। तो अब इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो आत्मबल है, कॉन्फिडेंस लेवल है, वो तभी बढ़ेगा जब हम पूरे तौर से मानसिक तौर से स्वस्थ हों, शारीरिक तौर से स्वस्थ हों, हम ऐसे परिवेश से आए हों जो जो कि स्वास्थ्य की दीक्षा जहाँ मिलती रही हो, माताजी पिताजी जितने लोग हैं खान पान का ध्यान रखते रहे हों, उस तरह के संस्कार दिए हों, और वह डेसिपेशन ऑफ एनर्जी की तरफ छात्र लड़का नहीं जा रहा है, ये एनर्जी जो है वो ऊपर की तरफ बढ़ रही है, इसकी ये पॉजिटिव एनर्जी बढ़ रही है, ये ऑब्जर्वेशन गार्जियंस का होना चाहिए। और इसी इसी तरह के परिवेश से हम लोग भी आगे बढ़े हैं और हम सभी पूरे समाज से हमारा ये कहना है कि शुरू से बच्चे को सुबह से सुबह शुरू से लेकर के और अंत तक हमेशा मॉनिटरिंग करनी चाहिए, गार्जियन को ध्यान रखना चाहिए बच्चा कहाँ जाता है, कि, कितने इसके दोस्त हैं, किस तरह का परिवेश है, और तब वो वो आगे बढ़ता है। और कभी कभी होता यह है कि उसको शुद्ध करने के लिए लोहा जब बहुत तपता है तब शुद्ध होता है, तो उसको और शुद्ध करने के लिए कड़ा रुख भी लेना पड़ता है और नरम रुख भी लेना पड़ता है, परिस्थितियों के अनुसार करते हुए। तो इसी तरह के परिवेश से गुजरते हुए हम भी आए हैं, हमारे यहाँ छात्र भी आते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि मनोबल, अगर ऐसे परिवार से आए हैं कि उनका छात्रों का मनोबल बहुत आगे बढ़ा है, कॉन्फिडेंस लेवल उनका है, तो उसको और बढ़ाने का उसमें जैसे दीपक के लौ को आगे बढ़ाते जाने की बात होनी चाहिए। छात्र को दबा नहीं देना चाहिए, शिक्षक जो है उभारते हैं, राइट,
उसकी प्रतिभा को उभारते रहना चाहिए और कॉन्फिडेंस लेवल उसमें बढ़ाते रहना चाहिए।
बढ़ाते रहना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि छात्र के अंदर जो इनर पोटेंशियलिटी उसकी है उसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। अगर आप इम्पोज ऊपर से डाल दिए, उसके ऊपर बोझा डाल दिए तो वो बात नहीं बनेगी। तो छात्र को परख, छात्र की परख का भी समझ होना चाहिए।
टीचर को, और तब वो छात्र आगे बढ़ता है।
हम्म हम्म,
ऐसे ही इसी परिवेश से गुजरते हुए, इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए, संस्कारी परिवार होने के नाते हम पढ़ाई की दृष्टि से हम आए। नाइनटीन सिक्सटी एट में हमने एडमिशन लिया था Visual Art में, नाइनटीन सिक्सटी एट में।
जी जी। हम्म हम्म,
और उस समय, अब तो बहुत सारी प्रक्रियाएं बदल गई हैं, उस समय एडमिशन वगैरह ऐसे ही हो जाया करता था, जितने लोग पहुंचते थे लाइन से खड़े रहते थे, जितनी सीट रहती थी भर जाती थी, बाकी को नहीं लेते थे।
जी।
लेकिन उसमें थोड़ा मेरिट का, थोड़ा इसका ध्यान रखा जाता था और बहुत उस तरह का नहीं था, कंपटीशन नहीं था।
बहुत कंपटीशन नहीं था,
और ये हम लोगों का जो विषय है ये लोगों के जानकारी में भी नहीं था।
जानकारी में नहीं था, और ये नहीं था कि इसमें भी करियर बनाया जा सकता है, हाँ, यह जानकारी नहीं थी।
कर, हाँ हाँ, लोग सोचते तो पेंटिंग वेंटिंग करते हैं, अरे वो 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 जो है पत्थर उत्थर काटते हैं, वो फलाना, मतलब उस तरह का समाज में एक स्थिति। जबकि फाइन आर्ट्स की स्थिति यह है, चित्रकला के फाइन आर्ट्स की स्थिति यह है कि वो दुनिया का कोई भी विषय भले न हो लेकिन फाइन आर्ट्स वहाँ ज़रूर रहेगा।
हम्म हम्म।
कोई भी क्षेत्र ऐसा बता दीजिए जहाँ फाइन आर्ट्स का अस्तित्व नहीं है, सब सब जगह है।
नहीं, सभी जगह उसकी
शुरू शुरू में भी आप देखे होंगे, आप, आप सब जानते ही हैं।
दरअसल वो संवेदनाओं, अनुभूतियों और सौंदर्य का मामला है जो पूरे जीवन में हर मोड़ पर आपको मिलेगा।
हाँ हाँ मिलेगा। अब जैसे आप प्रिमिटिव एज में चले जाइए, सबसे पहले जब भाषा ने जन्म नहीं लिया तो चित्र माध्यम से ही हम पढ़ते थे, जानते थे।
तब भी कला थी। जी जी
तो खैर ये सब बहुत सारी चीज़ें हैं जो सभी जानते हैं। तो अब नाइनटीन सिक्सटी एट में हम आके एडमिशन यहाँ Visual Art में लिए, और उसमें जब एक नया छात्र होता है तो उसके बहुत सारे अरमान होते हैं, बहुत सारा होता है, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे, और कोई टीचर, किसी टीचर के बारे में उसको जानकारी तो होती नहीं कौन कैसा टीचर है। जब संपर्क में आता है तब धीरे धीरे उसका ज्ञान बढ़ता है। नाइनटीन सिक्सटी एट में भी मैंने एडमिशन जब लिया तो वैसे ही वो Professor KS Kulkarni थे उस समय, अहिवासी जी से चार्ज उन्होंने लिया था।
जी जी।
जे एम अहिवासी तो आप जानते ही।
हम्म, यही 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 मैं जानना चाह रहा था कि अहिवासी जी के बारे में कितना आप जान पाए, और KULKARNI जी के तो आप साथ ही साथ थे, वो आपके शिक्षक थे।
हम्म हम्म हाँ साथ थे। अहिवासी जी के बारे में लोग बताते हैं, और इतने आजकल कम्युनिकेशन का माध्यम इतना तगड़ा हो है कि हर चीज़ की जानकारी न संपर्क में रहते हुए भी हो, हो जाती है।
हो जाती है।
और किताबों के माध्यम से वहाँ जो कुछ टीचर जो बचे हुए थे जिनको इन्होंने पढ़ाया था उनके माध्यम से बातचीत करके तो हमको जो उनके बारे में जानकारी मिली अहिवासी जी के बारे में, जैसे गुरुकुल परंपरा में मनीषियों के यहाँ जब छात्र शिक्षा लेने जाता था तो उसको रहन सहन, खान पीन, पूजा पाठ, धार्मिक हर तरह की हर तरह की शिक्षा वहाँ मिलती थी।
हम्म हम्म, हम्म, जी। हम्म।
और वो वैदिक परंपरा से पूरा सब चीज़ों का ज्ञान। ऐसे ही आदिवासी जी थे जो गुरु और शिष्य की उस परंपरा का निर्वहन वो करते थे और बखूबी करते थे, और इतना स्ट्रिक्ट थे कि अगर कोई बात जो कह दिया उन्होंने तो उसको करना ही करना है। और उसके बाद कभी कभी वो स्वयं भी लिरिकल हो जाते थे, वात्सल्य प्रेम में भर जाते थे। जब लड़का जो है डांटने के बाद कान पकड़ने लगता था तो वो उनको अच्छा लगता था। तो इस तरह से करके वो संस्कार भी देते थे और साथ में एकेडमिक ट्रेनिंग, मतलब जो दुनिया में जो जितनी चीज़ें हैं सबको पहले जानो, आकार के रूप में जानो, रंग के रूप में जानो, सब समझने के बाद तब तुम जो हमारी भारतीय परंपरा है, जो ट्रेडिशनल परंपरा है चित्रों की, उस परंपरा के वो पुजारी थे, धनी थे, और बहुत उनका काम है, आप देखेंगे ट्रेडिशनल काम है आईवासी जी का।
अहिवासी जी का। कहाँ इनके चित्र होंगे? भारत कला भवन में आप कहेंगे?
भारत कला भारत कला भवन में है, किताबों के रूप में है, और उनके कुछ रिलेटिव्स हैं उनके माध्यम से भी जाना जा सकता है।
जी।
तो वो काम और उनका काम तो आप भी जानते हैं, हम सभी जानते हैं कि है, और उसमें एक मैच्योरिटी है, एक संदेश है, उसमें ट्रेडिशनल होते हुए भी कुछ क्रिएटिविटी का भी अंश दिखाई देता है। जैसे वो कुछ परंपरा, अब जैसे परंपरा कैसे बनती है, ट्रेडिशनल बार बार आ रहा है, परंपरा जो है जब हम कोई काम करते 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 हमने तो एक आदर्श निर्मित किया, ये सबसे बढ़िया है, और जब उसके फॉलोअर्स बन गए तो परंपरा में आ गया, परंपरा में आ गया।
परंपरा में आ गया।
पहले तो हम तो कलाकार थे, उसके क्रिएटर थे, और परंपरा में आ गया तो परंपरा में अगर चल रहे हैं तो उस तरह की भी कला चलती थी, और उस, उस परंपरा को वो पूजा की दृष्टि से करते थे। मतलब जैसे अजंता वगैरह आप देखिए तो वहाँ जो भी काम हुआ है वो नाम
बहुत परंपराएं धार्मिक कारणों से ही आगे बढ़ी हैं।
धर्म के कारण से, और उनका दे, देवी देवताओं के आराधना उसको मान लिए, और ऐसा इसलिए मान लिए कि मन पर उनके असर पड़ता था, क्योंकि जब काम करते समय दृष्टा और दृश्य का विलय होने लगता है, काम करते समय जब एक चित्त हो जाते हैं तो एक विशेष प्लेजर मिलता है, आनंद मिलता है, वो आध्यात्मिक आनंद होता है, वो सुपरफिशियल, वो सांसारिक उससे ऊपर उठ के होता है, तो उसको पूजा का विलक्षण चीज़ लगी। उसमें अगर आप दस घंटा बैठिए काम करते रहिए तो आप कितना आनंद आता है, थका है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तो
आप भी करते हैं काम, हम तो
यह तो कोई वो अव्यक्त है, कोई उसको व्यक्त नहीं कर सकता, शब्दों के बाहर है।
हाँ अव्यक्त, हाँ हाँ तो हाँ तो अब उसमें जो है जो आध्यात्मिक काम जो जब आनंद आने लगा तो करने लगे, और देवी देवताओं को भी लेकर के उसमें करने लगे। फिर सामाजिक जो हमारे सरोकार हैं, सामाजिक जो बहुत सारी चीज़ें हैं, जो जो हमारे परंपराओं में चीज़ें चली आ रही हैं जिसका अनुपालन करते हैं लोग, तो वो भी बनने लगा उसमें।
तो तो इस तरह का आदिवासी जी की ट्रेनिंग थी कि पारंपरिक कलाओं के के, की तरफ उनका झुकाव था और इसी तरह के फॉलोइंग थी उनकी।
हाँ, धनी थे। हाँ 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 हाँ।
फिर उसके बाद Kulkarni साहब आ गए, के एस Kulkarni जी आपके टीचर थे।
Kulkarni साहब आ गए। हम्म, हमारे टीचर उसमें जो है डी पी सिंह थे प्लास्टिक आर्ट में, दिनेश प्रताप सिंह, फिर पी बी लाल थे, Pammi Lal Pammi Lal थे, ए पी Gajjar थे, हाँ, डी पी पटनायक थे, ये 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 लोग थे।
उस समय और कौन कौन टीचर रहे होंगे? दिनेश प्रताप सिंह जी, Pammi Lal जी, अर्जुन प्रसाद गज्जर जी।
धीर साहब आए थे उस समय। Kulkarni साहब ने सिक्सटी सेवन में खोज खोज के पूरे देश से बढ़िया बढ़िया आर्टिस्टों को लाए यहाँ, बढ़िया बढ़िया कलाकारों को यहाँ स्थापित किए, जिन्होंने कि हमारी संस्था का नाम काफ़ी आगे बढ़ाया। स्वयं काम करते थे और उसमें बहुत सारे नाम हैं। अब
तो चित्रकला में Kulkarni साहब के बाद की स्थिति क्या थी?
Kulkarni साहब के पहले की स्थिति थोड़ा बात कर लें।
हाँ हाँ,
डी पी पटनायक थे, तो डी पी पटनायक जो हैं वो आ, वो रियलिस्टिक काम करते थे, बढ़िया काम, लैंडस्केप वगैरह भी करते थे और ट्रेडिशनल की भी जानकारी थी। रियलिस्टिक काम में उनका ज़्यादा वो लगता था।
वो कहाँ के ट्रेंड रहे होंगे?
वो अब उनका एजुकेशन जो है वो उड़ीसा के थे, वो उड़ीसा के थे, तो उनकी अपनी अपना कल्चर अपनी संस्कृति ले करके वो कहीं से वो है।
उड़ीसा के थे। बनारस नहीं उन पर प्रभाव डाला।
बनारस Ghat वाट की तरफ तो नहीं उतना घूमे। बनारस वो उनका जो चलता था अपना वो रियलिस्टिक, जैसे कोई चीज़ पोर्ट्रेट करना है सामने बैठा लिए कर रहे हैं, बकरी बकरा बनाना है वो कर लिए, लैंडस्केप करना है, ट्रेडिशनल वो बनारस के कुछ ऑब्जेक्ट भले आ गए हो, कुछ चीज़ें सब्जेक्ट के रूप में आ गया हो, लेकिन वो उनका काम मूलतः वही था, टाइप था।
हाँ, वो एक टाइप था, जो सीख के आए थे वो आगे बढ़ाते रहे,
और हाँ, और लिखने में भी वो लिखने पढ़ने में भी हाँ पारंगत थे और विचार करने में, और छात्रों को लेकर के पूरा भीड़ लेके वो लैंडस्केप करने जाते थे और कहीं बैठ गए, कहीं काम कर रहे हैं तो कहे साहब ये भी क्लासरूम हो गया, नाला भी क्लासरूम हो गया, क्लास आपका वो है कक्ष है और आप काम करिए।
पारंगत थे। बिल्कुल।
तो इस तरह से वो काम कर। उसके बाद जब Kulkarni साहब आए तो जो कला का जो अप्रोच था, छात्रों को जो ज्ञान मिलता था वो एकेडमिक ट्रेनिंग थी, साथ में लैंडस्केप और ये सब था, और कुछ कहीं कहीं से ट्रेडिशनल भी लोग कर लेते थे। लेकिन Kulkarni साहब के आने के बाद फिर वो क्रिएटिविटी की तरफ लोग आगे बढ़े, सृजनशीलता की तरफ, परंपराओं से आगे, मौलिक चिंतन के आधार पर फिर वो आगे बढ़ने लगे।
परंपराओं से आगे।
अब मौलिक चिंतन का महत्व इसीलिए है कि आप जो है किसी कोई कोई चीज़ है उसको कॉपी कर रहे हैं तो फोटोग्राफी इतना बढ़िया कर लेगा कि पोर्ट्रेट आप क्या करेंगे।
जी जी जी।
तो उसके बाद से वो क्रिएटिविटी का महत्व, और क्रिएटिविटी का महत्व हर जगह है, सृजनशीलता का, मौलिक चिंतन के आधार पर आपने क्या किया।
और जब मौलिक चिंतन में हम आ जाते हैं तो उसमें एक विशेष तरह का आनंद मिलता है, क्योंकि जो अभी हमने इसके पहले बात किया था कि दृष्टा और दृश्य का विलय होता है, और उसमें क्या होता है कि जो कॉन्शियस एनर्जी है, जो वाइटल एनर्जी है, वो अपने आप वो बढ़ने लगती है।
जी
दृष्टा और दृश्य जो बना रहे हैं और जो जो बन रहा है एक हो गए तो कोई मन में दूसरी दूसरा चिंतन नहीं है, कोई दूसरी बात नहीं है, एक बात है। और तो वो बात जब बार बार वही है, इसका मतलब that is also sort of meditation. जैसे साधु संत महात्मा जाके पहाड़ों में करते हैं और आनंद लेते हैं और आध्यात्मिक लाइन में आगे बढ़ते हैं, वैसे ही जब यहाँ काम करने लगते हैं तो इस तरह का आनंद मिलता है।
जी जी।
तो अब हमारे जो इस बात के KULKARNI साहब और उनके बाद के जितने लोग आए यहाँ, वो D D P Singh की जो स्थिति थी,
डी D P D P Singh ji और KULKARNI जी के बाद की स्थिति।
हाँ डी पी सिंह जो थे वो तो ट्रेडिशनल Artist थे, उनको तो कौन नहीं जानता है, Lucknow से ही गए थे और वो ट्रेडिशनल पोर्ट्रेट भी बहुत बढ़िया करते थे, पेंटिंग का भी काम बढ़िया करते थे और स्कल्पचर भी था उनका। और वो बड़े स्वाभिमानी व्यक्ति थे, वो वो राजा महाराजा जैसा है उनका एक व्यवहार, रॉयल रॉयल नेचर होता था।
एक रॉयल नेचर था,
और छात्रों को सहयोग भी कर देना, कहीं उनको किसी तरह की ज़रूरत है तो उसकी भी आपूर्ति करना, और किसी भी छात्र के पास जाके उसका कान पकड़ लेना, ये इस तरह का इतना प्रेम उनसे मिलता था कि कोई उसको बुरा नहीं मानता था।
नहीं मानता था।
और डी पी पटनायक हो गए, ये हो गए, गज्जर साहब ने भी, गज्जर साहब का भी काम बढ़िया है, पी बी लाल थे, उन्होंने भी काम किया। और
ड्राइंग में तो गज्जर साहब ने एक तरह की शुरुआत ही की एक विधा के रूप में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
बनारस में हमें लगता है कि सबसे पहले ड्राइंग करने वाले वही होंगे।
हाँ गज्जर, हाँ गज्जर नहीं, ड्राइंग तो और भी लोग किए हैं,
नहीं नहीं, ड्राइंग में पेंटिंग का पार्ट नहीं, ड्राइंग को एक अलग विधा के रूप में इस्टेब्लिश करने के लिए।
हाँ अलग विधा के, हाँ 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 यस, आप हाँ ठीक ठीक बात है,
आप काफ़ी ड्राइंग करते रहे, उसके बाद विजय सिंह सर जी हैं, ड्राइंग करते रहे।
हाँ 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 अच्छा हाँ अच्छा। अब KULKARNI साहब जब आए तो अब उसमें है कि शिक्षक तो सभी छात्रों को पढ़ाते हैं, जितने भी शिक्षक होते हैं, कोई अलग अलग सब्जेक्ट होता है, अलग अलग लेके पढ़ते हैं, लेकिन मूलतः हम KULKARNI साहब के अंडर में हमने मास्टर डिग्री किया और उन, उनके संपर्क में रहते थे। तो उनका जो विशाल व्यक्तित्व था उसका असर हम लोगों के ऊपर पड़ता था, छात्रों पर पड़ता था। और वो साथ छात्रों के जाते थे, जैसे वो चले जा रहे हैं, पेड़ की डाली हवा में ऐसे लहरा रही है, देखे कहे देखो ये देखो यहाँ से जाके ऐसे आके फिर ये ये देखो कैसा एक दूसरे के पास जाके तीसरा रंग पैदा कर रहे हैं।
हाँ।
और वो यहाँ सेहरन महसूस कर रहे हो कि नहीं, यहाँ जो है थोड़ा सा तुमको महसूस, वो फील करो, वो अंदर जो फील करो वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए,
दरअसल यही था, वो फीलिंग्स फीलिंग्स को प्रैक्टिकली आपको दिखाते थे कि फीलिंग्स क्या है।
फीलिंग। हाँ हाँ, फील करो। और दूसरा क्या कि समाज में रहना है, कलाकार को आगे बढ़ना है, छात्र पता नहीं कहाँ कहाँ से आते हैं, घर का परिवेश क्या है, पैसा है नहीं है, अभाव है नहीं, अगर अभाव है तो अभाव को दूर करते थे वो।
हम्म।
कोई बड़ा म्यूरल का प्रोजेक्ट ले लिए, उसे लड़कों को लगा दिए, जैसे स्टेशन वगैरह पर बनवाया था उन्होंने, काफ़ी हम लोग उसमें लगे थे।
ओ वाह वाह, क्या बात। हम्म।
तो अलग अलग से लेना, क्योंकि उनका काफ़ी संपर्क था चारों तरफ, और अपने उसी संपर्क के नाते यहाँ जितनी भी फैकल्टी आई है हमारे यहाँ, वो सब एक एक अपने अपने विषय के मूर्धन्य थे, अपने अपने उसमें थे। वो उनका जो है इंटेलेक्ट और स्किल दोनों का सामंजस्य था,
दोनों का सामंजस्य था और सभी इंटरनेशनली नोन थे।
इंटरनेशनली नोन थे, जो छात्रों को जिनके नाम से, KULKARNI साहब के नाम से, जैसे हमको नेशनल स्कॉलरशिप मिली और वहाँ वो जितना भी हुआ तो ये रास्ता दिखाते थे।
हम्म।
जैसे बड़े बड़े आर्टिस्टों को बुलाते थे, सान्याल हुए, जी आर संतोष हुए, आपके लक्ष्मण पई और जितने लोग पुराने, सी के जी सुब्रमण्यम, सबको बुलाते थे, सबके संपर्क में लाते थे और साथ में बैठते थे, जाके काम करवा।
के जी सुब्रमण्यम जी भी आए थे।
के जी सुब्रमण्यम और ये हेब्बर का के बारे में जो मुर्गा उर्गा काफ़ी बनाते थे, तो ये सब वो दिखाते थे। उनका उनका ये मानना था और हम हमारा भी मानना है कि किसी भी कला जिज्ञासु जो आगे कला की शिक्षा चाहता है उसके लिए ये आवश्यक है कि अधिक से अधिक चीज़ों को देखें, उसको ऑब्जर्व करें, चीज़ों मतलब दृश्यगत रूप में, जैसे पेड़ है, पौधा है, यह है, अथवा एग्जीबिशंस हैं बहुत सारी, पेंटिंग्स की एग्जीबिशन लगती हैं, मूर्तियों की लगती हैं, तो उसमें जा जा के उसको जाया करे, देखा करे, उससे तो उसको ज्ञान बढ़ेगा।
जी। जा जाया करे, देखा करे। नहीं, कुछ लोकल लोग भी तो बनारस में थे जो लोकल लोकली एजुकेटेड थे,
हाँ हाँ हाँ
वो भी तो टीचर थे वहाँ।
हाँ हाँ हाँ, बैजनाथ गुप्ता थे हम लोगों के यहाँ, वो ट्रेडिशनल Artist थे।
बैजनाथ जी।
हाँ Baijnath ji, yes you are right, Baijnath ji थे, वो ट्रेडिशनल Artist थे और वो रामायण पर उन्होंने बहुत सा काम किया था,
राज्य ललित कला अकादमी ने उस समय देश की स्वाधीनता की गोल्डन जुबली मनाया था।
बना रहा था, उसको हमको इंचार्ज बनाए थे।
उसी में आप काशी काशी क्षेत्र के इंचार्ज थे और आपने गो बैजनाथ जी को कला साधक सम्मान के लिए चयन किया था।
हम्म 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 ओके, चयन किए थे।
ये बहुत बड़ा ऑनर था कि वो बेचारे एक लंबे समय से दिखाई नहीं पड़ रहा था, फिर भी वो जो कर पाए करते गए और उनका बहुत बड़ा सम्मान किया था आपने।
हाँ हाँ, उनको दिखाई भी नहीं देता था कम। हम्म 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 जी बिल्कुल बिल्कुल।
हमें लगता है कि उनके साथ ही एक गोकुल प्रसाद जी भी थे।
हाँ, गोकुल प्रसाद थे। गोकुल प्रसाद जी वो वो भी ट्रेडिशनल काम करते थे, बहुत अच्छा काम करते थे, रियलिस्टिक काम का था, ट्रेडिशनल काम भी करते थे।
हेब्बर एक बार आए थे, हेब्बर, तो गंगा जी के में नाव लेके और सब और छात्र तो जाके साथ में स्केचिंग पर।
उससे तो बड़ा फर्क पड़ता है जब बाहर का कोई व्यक्ति आता है और अपने यहाँ के छात्रगण उसके साथ गंगा का भ्रमण करते हैं, उसे इंटरेक्ट करते हैं, तो उनकी दृष्टि बदल जाती है देखने की, वो उनके हिसाब से देखना सीखते हैं।
हम्म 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 जी हम्म हम्म हम्म। अच्छा, उसमें Professor रामचंद्र जी को भी लाया था उन्होंने, रामचंद्र शुक्ल जो बहुत एक कड़ी थे, वो KULKARNI साहब उनको लाए थे।
हाँ हाँ। जी जी जी।
पहले आर्ट एजुकेशन, उसमें एजुकेशन में थे वो, बाद में यहाँ लाए थे।
हम्म हम्म।
और उन्होंने समीक्षावाद एक शैली है के नाम से उन्होंने विकसित किया था और काफ़ी एग्जीबिशंस वगैरह भी उसके करते थे।
हाँ, वो भी एक अम, अपनी फैकल्टी के लिए, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के लिए एक कंट्रीब्यूशन था वो।
वो वो विद्वान, हाँ, बहुत एक एसेट है, कंट्रीब्यूशन था, एसेट थे। और वो, वो कई बहुत सारी किताबें लिखे हैं और उनको इतिहास के स्वर्णाक्षरों में है वो।
जी जी जी। एकेडमिकली थोड़ा सा डेवलप हुआ उस समय उनके आने से डिपार्टमेंट।
हाँ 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 हाँ, उनके आने से। हम्म हम्म
सर आपसे एक चीज़ और जानना चाह रहे हैं कि चित्रकला की तो अनेक बात आपने बताई, मूर्तिकला की क्या स्थिति थी? एक एक नाम तो आपने डी पी सिंह जी का लिया, दिनेश प्रताप सिंह जी का, वो तो श्रीधर महापात्र जी के विद्यार्थी थे और Lucknow से ही जाके उन्होंने स्कल्पचर में बहुत सारा काम किया था।
हम्म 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 हम्म।
इसके अलावा क्या स्थिति थी?
KULKARNI साहब के आने के बाद KULKARNI साहब बहुत सारे विद्वानों को ले आए थे, जिसमें मूर्ति कला में आ, ये बलबीर सिंह कट एक नाम है जो भूल इंटरनेशनल, हाँ।
ओ क्या इंटरनेशनली कनेक्टेड थे।
और इसके पहले एम बी कृष्णन मूर्ति कला में थे, पहले ही से वो थे।
हम्म,
ये बलबीर सिंह कट को ये ले आए हैं। Dilip Dasgupta जी थे पेंटिंग में।
पेंटिंग में, जिन्होंने Ghat पर न जाने कितना काम किया है,
Ghat पर तो पता नहीं कितना काम किया, हमेशा काम करते रहते थे।
वो हमेशा काम करते रहते थे,
और तो वो Dilip Dasgupta दिन में कम से कम सुबह के समय चार घंटा काम तो करते ही थे रोज, और रात में भी करते रहते थे।
रात में भी करते थे।
और उनका ऐसा लगता था जैसे, हमको भी मिला था, ऐसा लगता था जैसे ब्रश में आँख लग गया है।
उनका बड़ा सानिध्य मुझे मिला था।
वो कलर जब मिलाते थे तो दो तीन चार कलर लेकर के उधर देखते भी नहीं, पहले एक बार देख लिए, उसके बाद उसमें से जरा लिए, उसमें जरा लिए, मिला के मिक्स करके और लगाते थे, तो वो वो उसका जवाब नहीं रहता था।
मैं बहुत बहुत कुछ सीखने को मिला है मुझे उनसे।
बहुत बढ़िया, बहुत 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 काम बढ़िया करते थे। और डी पी बनर्जी थे ग्राफिक में हमारे, वो इंटरनेशनली रिनाउंड पर्सन थे और बढ़िया काम उनका, प्रिंट जो है, कलर कॉम्बिनेशन और टेक्सचर उसमें तरह तरह का, उसमें कुछ मिक्स मीडिया का भी उपयोग करते थे,
जी जी जी। कलर कलर प्रिंट में काफ़ी काम किया उन्होंने।
काफ़ी काम किया। कलर उसी फील्ड के थे ही वो, तो बढ़िया वो।
जी जी। हाँ, दीपक बनर्जी जी का भी एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा प्रिंट के फील्ड में।
हम्म हम्म श्यामल दास गुप्ता थे अप्लाइड आर्ट में, Lucknow आर्ट्स कॉलेज से।
हाँ श्याम, वो Lucknow आर्ट्स कॉलेज से ही गए थे,
ये KULKARNI साहब की देन थी कि ये ऐसे विद्वानों को हाँ चुन चुन के वहाँ से ले आए।
चुन चुन के ऐसे लोगों को ले आए थे।
अब बाद के लेटर पीरियड में तो Latika Katt वहाँ शुरू में लेक्चरर थी, लेकिन बाद में जा कर के वो बाहर चली गई, वो आपके दिल्ली उसमें चली गई, जामिया मिलिया में चली गई थी।
ये Latika Katt जी भी काफ़ी दिन थी वहाँ। जामिया मिल्लिया में Madan Lal जी का भी अच्छा कंट्रीब्यूशन है।
Madan Lal हैं, Madan Lal का बहुत कंट्रीब्यूशन है। उन्होंने राम छत पर न्यास करके वहाँ रखा है और बहुत हमेशा कला की जो वो वो अलग अलग कार्यक्रम करते रहते हैं, बाहर से विदेशियों को भी ला के काम करते हैं।
जी जी जी। हम्म। आप आपके यहाँ एक, जी जी जी, बड़ी महत्वपूर्ण एक विधा पॉटरी सेरेमिक,
शंकु चौधरी के भी वो स्टूडेंट थे। पॉटरी में जेना जी थे, जेना जी के वी जेना जी, वो आ, उन बहुत ही स्किल उनके अंदर था पॉटरी सेरेमिक, और वो सही में अंदर से वो उनका व्यक्तित्व बड़ा ऊंचा था।
के बी जेना जी।
वो साधक जैसे लगते थे, संत जैसे लगते थे, भाषा उषा में ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, विद्वत्ता उनके, हाँ, तो विचार पक्ष को किनारे रख के वो अपने टेक्निकल उसमें वो माहिर थे और छात्रों से प्रेम रखते थे और सबको आगे बढ़ाने की प्रक्रिया में थे।
जी जी। भाव भाव होना चाहिए।
लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यह है, KULKARNI साहब को इसलिए धन्यवाद देंगे कि उन्होंने जितने लोगों को यहाँ स्थापित किया अपने अपने फील्ड के माहिर थे, विद्वान लोग थे और छात्रों का हित हुआ है।
माहिर लोग थे।
उनके नाम से दूसरे जगहों में भी अगर छात्र जाते थे तो उनको लोग सपोर्ट करते थे।
कला इतिहास के मामले में अंजन चक्रवर्ती जी का भी
और अंजन चक Professor अंजन चक्रवर्ती, वो कला इतिहासी नहीं, वो विद्वान, वो फाइन आर्ट्स के भी बहुत माहिर हैं।
वो ट्रेडिशनल टाइप का बहुत उम्दा काम करने वाले व्यक्ति हैं,
वो इतना बहुत ही उम्दा काम करते हैं और विद्वत्ता के मामले में उनका कोई जवाब नहीं है अंजन चक्रवर्ती का।
कोई जवाब नहीं।
और वो बहुत बढ़िया काम ये लोग करते रहे हैं,
हाँ, ये ये सब मिल के बनारस को बनारस बनाए हैं कला क्षेत्र में,
बनारस को बनारस बनाए हैं। और इन लोगों का हम कुछ लोगों का वहाँ जैसे हीरा लाल वगैरह जो बाद में अभी आए हैं, जितने अप्लाइड आर्ट में Pranam Singh आए हैं, बाद में बहुत सारे संतोष सिंह यहाँ थे ही, तो ये सब बहुत सारे लोग यहाँ आए हैं और वो अपनी अपनी फील्ड में काम बढ़िया किए हैं।
अप्लाइड आर्ट में। आप तंत्र कला या कला में तंत्र ऐसे विषयों में रुचि लिए थे?
नहीं, असल में हमारी जो थीसिस है सिंबल्स इन तंत्र आर्ट, तंत्र कला में प्रतीक, तो तंत्र वो दृश्यगत रूप में वो सिंबल्स का कलेक्शन है, उसमें हम तांत्रिक हैं ऐसी बात नहीं है, ऐसा नहीं है, सिंबल्स का कलेक्शन है और बढ़िया काम है।
जी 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 जी। हम्म हम्म, ऐसा नहीं है,
उस उसको देखेंगे तो सही में आ, वो विभिन्न शैलियों में जो तंत्र के सिंबल्स पड़े हुए हैं उसका वर्णन है।
बिल्कुल जान रहा हूँ। दरअसल कला साधना करते करते व्यक्ति बिल्कुल आध्यात्मिक स्थिति में पहुंच जाता है,
हम्म हम्म हाँ, आप देखिए, अब आपने इशारा किया।
पर यही मैं पूछ रहा हूँ कि अध्यात्म और कला को कैसे जोड़कर देखा जाए?
हम्म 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 देखिए, आप एक चीज़ हम बताएं, अभी अब आध्यात्म की दृष्टि से बताएं, क्योंकि आ, जब हम कला शिक्षा के लिए आते हैं, एक टीचर क्लास में गया, सौ लड़के हैं बैठे हुए, पचास लड़के हैं, अब वो क्लास ले रहा है, तो एक टीचर ये होता है जो अपना व्यक्तित्व छात्र के ऊपर पूरा उड़ेल देता है और बैठ के कहता है कि ऐसे ही करो।
हम्म हम्म हम्म
तो व्यक्तित्व उड़ेलने में शुरू शुरू में तो एकेडमिक ट्रेनिंग में सबका समान ट्रेनिंग होता है, तो वो करने में वो अगर बोलता है तो जैसे जैसे म्यूजिक, एक उदाहरण हम दे रहे हैं कि म्यूजिक का क्लास हो रहा है, साउंड निकल रहा है, कोई बड़ा, बड़ा हॉल है, कहीं एक छोटी कटोरी रखी है, कहीं बड़ा ड्रम रखा है, कहीं अलग अलग स्पेस साउंड को मिल रहा है।
जी जी। हम्म हम्म
तो जब आवाज़ निकलती है तो अलग अलग जगह से साउंड आता है, कहीं बड़ा साउंड है, कहीं छोटा है, ओ ई, इस तरह का आवाज़ आता है।
हम्म हम्म,
तो मतलब यह है कि जो छात्र हैं अलग अलग व्यक्तित्व है, तो वो जो डायरेक्ट उतना ग्रहण करते हैं, वो जितनी उनकी क्षमता है उतना ही ले पाते हैं।
जी जी।
और वो वहाँ से उनका लेवल यह है, इनका लेवल एक, एक ही क्लास में पचास छात्र हैं, सबका लेवल अलग अलग होता है। लेकिन जब क्रिएटिविटी की तरफ हम बढ़ते हैं और उसके जो अंतः चेतना को हम डेवलप करा देते हैं, वो आध्यात्म को समझने लगे, स्व में चला आता है, वो सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ बढ़ने लगता है। जब समझ में नहीं है उसको, क्योंकि संत तो बनने आया नहीं है, वो तो आनंद लेने, अब आनंद उसमें जो मिलता है उसको संत जैसा वो महसूस करता है अपने को कि बड़ा आनंद क्या कहाँ जा रहा है।
जी जी। वो जान भी नहीं पाता कि वो कहाँ जा रहा है, किस रास्ते।
तो अब उसमें जब काम में हम लग जाते हैं तो होता क्या है कि हम बाहर से उस समय कटे रहते हैं, मन से चीज़ों को भले कलेक्ट करते रहें, और इंट्रोवर्टनेस डेवलप होता है। तो जो दृष्टा और दृश्य का एक तरह से विलय होने लगता है। तो उस समय क्या होता है कि हम वो कंसंट्रेशन माइंड का क्लाइमेक्स है, वो मेडिटेशन एक तरह का है, साधु संत जैसे पहाड़ों में करते हैं, आप प्रैक्टिकल लाइफ में मेडिटेशन कर रहे हैं, वही कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म वही कर रहे होते हैं।
और तब क्या होता है कि आप उसके दौरान आपको एक विशेष चेतना मिलती है, वो आपके इथीरियल बॉडी से भी मिलता है, और सारे जो नेचर है, जो प्रकृति है, उसमें जो वाइब्रेशन है उसको हम रिसीव करते हैं, और हमारा जो ओरा है वो बढ़ने लगता है, वो वो और उसमें विशेष आनंद प्राप्त होने लगता है। आनंदातिरेक में हम आ जाते हैं, समझ नहीं पाते हैं लेकिन बड़ा मज़ा आता है। काम करने के बाद ये होता है क्या रिलैक्स हो, कित, कितना रिलैक्स हो गए।
बहुत रिलैक्स, बहुत रिलैक्स होते हैं,
तो ये जो
क्योंकि वो विरेचन हो गया।
विरेचन हो गया, और इसीलिए हम कहते हैं कि जैसे गीता में कहा गया है कर्म ही पूजा है, कर्म ही पूजा है, सही में कर्म ही पूजा है। आप अपने कर्म में लगे हैं, आपको जो सही में आध्यात्मिक लाइन से जो लाभ मिलना चाहिए वो लाभ मिलने लगता है और आगे बढ़ने लगते हैं। और स, और इसमें क्या है, ये भी होने लगता है कि यार संसार अपना है, व्यक्ति जो गीता का जितना आधार है वो लगता है आप में अंदर प्रस्फुटित होने, आपके अंदर वो उसकी वो बढ़ने लगता है, और वो सबको वसुधैव कुटुम्बकम की भावना आने लगती है।
हम्म हम्म क्योंकि विद्यार्थीगण जो जाते हैं उनका पहला आकर्षण Ghat होता है।
के चित्र Ghat होता है, हम्म
बनारस के एक दूसरे में धंसे हुए मकान, एक दूसरे पे गिरते हुए से मकान, उसकी प्राचीनता, उसकी भव्यता, तो इससे बाहर के लोग भी बहुत आकृष्ट होते हैं, आते हैं, बनारस से इनपुट लेते हैं, वहाँ रह के भी पेंट करते हैं, बाहर जाके भी पेंट करते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल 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 सही बात कर रहे हैं। और उसमें कभी कभी ये होता है कि जैसे बनारस के लोग भी बहुत से हैं जो कलाकार नहीं भी हैं, तो अभी इस समय जो इस मौजूदा स्थिति में जो घाटों का स्वरूप हो गया है उसको दे, देखने के लिए लोग निकलते हैं, तो उसमें कलाकार भी होते हैं और वो अपने ढंग से घाटों को देखते हैं, अपने क्रिएशन में लाते हैं।
जी जी जी। हम्म।
वो चाहे एब्स्ट्रैक्ट में कोई करता हो चाहे
और इसके अलावा भी और भी विधाएं हैं। संगीतकार भी जाता है तो सुबह का जो स्वर है उसको वो रिसीव करता है और फिर इसके बाद अभिव्यक्त करता है, अपनी संवेदनाओं में लाता है।
हाँ स्वर। हम्म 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 हम्म। नहीं तो अच्छा, अब देखिए, अब म्यूजिक की बात की, अब म्यूजिक और फाइन आर्ट्स ये सिस्टर माने जाते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
अब स्वरों का यहाँ भी आनंद है, वहाँ भी आनंद है।
हम्म हम्म हम्म।
वहाँ शब्द में स्वर है, यहाँ हाँ हाँ यहाँ रंग के उसमें है, सेवन कलर्स आ गए, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red.
रंगों के तानों में है।
अब सप्तम हो गया, उनका सप्तम जो है वो सारे गामा पर सप्तम सा है।
धनी सा।
और अब उसके बाद अलग अलग हर रंगों का अलग अलग गुण होता है, उसमें भी है अलग अलग गुण होता है। तो श्रृंगार, हास्य, करुणा, रौद्र, बीभत्स, अद्भुत, शांत, जितने भी रस हैं उनका जो है अलग अलग रंग है और अलग अलग स्वर है। तो ये तो बहुत
तो इसी तरह बनारस Ghat तो सभी के आकर्षण,
सभी का आकर्षण है। हम्म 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 हम्म।
सभी के लिए वो संपूर्णता में सब कुछ है वहाँ, जो हर हर एक अपने अपने मतलब का ले लेता है। इसलिए बहुत अच्छा लगा कि आपसे बनारस पे और बनारस के कला परिदृश्य पर और बनारस में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के ललित कला दृश्य कला संकाय पे बात हुई, अच्छा लगा।
नहीं नहीं, हमको तो ये अच्छा लगा कि आप हमारी संस्था से निकले, हमारे विजुअल आर्ट फैकल्टी से, बी एच यू से आप आए और आप आपने ये Kala Dirgha आपका आपका जो वो व्यक्तित्व है ये चारों तरफ अब प्रिंट के रूप में, किताबों के रूप में, आवाज़ के रूप में चारों तरफ फैल रहा है।
आप सब आप सबका संस्कारित किया
आप हम लोगों का नाम आगे बढ़ा रहे हैं, एक शिक्षक के लिए बहुत बड़ी चीज़ है और ये ऐसे करते रहिए, हमारा पूरा आशीर्वाद।
ये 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 सब आप सबका आशीर्वाद है, आप सबका दिया हुआ संस्कार और मार्गदर्शन है।